रेणी उपखंड क्षेत्र के इशवाना गांव में रामबाबू मीणा की मजदूरी करते समय 11,000 हाई वोल्टेज बिजली की चपेट में आने से देहांत हो गया था और रामबाबू अपने परिवार में दो मासूम बच्चों व विधवा पत्नी को उनके वृद्ध माता पिता पर छोड़कर गए। रामबाबू बहुत ही गरीब परिवार से थे, जो किसी ट्रैक्टर पर मजदूरी करके अपने परिवार का पालन पोषण करते थे, जिन्होंने अपने बच्चों के पालन पोषण, घरेलू खर्च व अपनी बहन की शादी के लिए लाखों रुपए का कर्जा तक ले लिया था। अब विधवा पत्नी हेमा देवी के ऊपर यह कर्जा का बहुत बड़ा आर्थिक संकट आ जाने के बाद अब कर्जा चुकाना तो बहुत दूर की बात है, अपने बच्चों व वृद्ध सास ससुर का पालन पोषण करने में भी असमर्थ हो रही है और दर दर भटकने की नौबत आ गई है। इस खबर को सोशल मीडिया पर युवाओं ने सुनकर एक मिशन राम बाबू इशवाना चलाया है, जिसमें सर्व समाज के सभी समाज सेवकों ने बढ़ चढ़कर भाग लिया है और सर्व समाज हेल्प टीम राजगढ़ के सदस्यों ने भी इसमें बढ़ चढ़कर अपना सहयोग किया है, जिसमें कुल 600 लोगों ने सहयोग किया। इस सहयोग में रामस्वरूप नंदलाल गब्बर सरपंच ने 5100 5100 रुपए का सहयोग दिया। वहीं इस मिशन में कुल 1,87,323 रुपए का सहयोग प्राप्त हुआ। इसी के साथ ही स्थानीय सरपंच गब्बर मीणा सभी सहयोगकर्ताओं का बहुत बहुत उन्होंने आभार प्रकट किया है और धन्यवाद दिया। और उन्होंने इस परिवार के लिए जो भी सरकार से गरीब परिवार के लिए योजना आएगी उसको अधिक से अधिक लाभ दिलवाने का इन्हें आश्वासन दिया है। मिशन में सर्व समाज हेल्प टीम राजगढ़ के सक्रिय सदस्य प्रकाश दूबी, हरिओम भगत, मिठन खोड़ा, सुनील भागरी, रामेश रामकेश रतनपुरा, लोकेंद्र भाटी, सीताराम अनावड़ा, सुखदेवा, मास्टर कर्नावर, अमर सिंह, अमरचंद जामडोली, रामदयाल टोड़ा, जयसिंहपुरा, संतोष गुणावत ने सक्रिय होकर सहयोग किया है और इसी के साथ ही और लोगों से भी इन्होंने सहयोग करवाया है।